रामनगर के दो युवकों की सडख हाथसे में मौत रामनगर में डैशनल हाईवे 309 पर ग्राम हलदुआ के समीप सडख हाथसे में दो युवकों की मौत हो गई जबकि एक अन्य गंभीर रूप से घायल हो गया उसे उपचार के लिए नीम करोली अस्पताल फिरुम दारा में भठी कराया गया है पुलिस के अनुसार गुरुभार ते रात मोहला गुलर घंटी ने बस्ती निवासी मुशीद अली अपनी दोस्त मसुरुद दिन निवासी ग्राम देली पुरा और सुलिमान बाइक पर सवारगो कर काशिपूर से अपने घर रामनगर आ रहे थे ग्राम हलदुआ के समीप उनकी बाइक आगे चल रही ट्रेक्टर ट्रोली में जागुसी इस दोर घटना में तीनों गंभी रूप से घायल हो गये उन्हें उपचार के लिए स्पताल ले जाय गया ज़ा मुशिद अली और नसुरुद दीन की मौत हो गई मुशिद अली दो बहनों का एक लोता भाई था और महनत मस्दूरी कर परिवार का भरन पोशन करता था उसकी मौत की खबर सुनकर परिवार वालों में कहराम मच गया नवभारत समाचार रामनगर से रागिप खान के रिपोर्ट